तो दोस्तों YouTube की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट आया हुआ है। चैनल को कस्टमाइज करने का तरीका जो है YouTube ने खुद ही बता दिया है। इसलिए अगर आपने अपने चैनल को कस्टमाइज नहीं कर रखा है, अपने वीडियो को कस्टमाइज नहीं कर रखा है और आपको यही नहीं पता है कि कस्टमाइजेशन होता क्या है, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक आप जरूर देखिएगा, क्योंकि पंद्रह से बीस मिनट के अंदर आपको सारा प्रोसेस जो है समझ में आने वाला है। हमने जो है आपके ही लिए बहुत ही बारीकी से वीडियो को बनाया है, सारी चीज़ों को समझाया है। इस वीडियो को देखने के बाद मैं गारंटी से कहता हूं कि कोई भी वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कस्टमाइजेशन के लिए, ठीक है। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक आप जरूर देखिए। और एक चीज़ आपसे कहना चाहता हूं कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो जब भी हम अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएं। तो चलिए मेरे दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन रिक्वेस्ट ये है कि लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो गाइस चैनल को कस्टमाइज करने के लिए फायरफॉक्स एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि हम गूगल क्रोम को क्यों रिकमेंड नहीं कर रहे हैं। गूगल क्रोम में अगर आप करेंगे तो नहीं हो पाएगा। उसका कारण ये है कि अगर आप अपने फ़ोन में वाई टी स्टूडियो को डाउनलोड कर रखे होंगे तो ओपन नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, फायरफॉक्स ओपन करना है। यहाँ पर आपको राइट साइड पे कॉर्नर पे थ्री डॉट मिल जाएंगे, इस पर क्लिक करना है। डेस्कटॉप साइड अभी आपको देखने को मिल रहा होगा, ये देखिए, इसको आपको इनेबल कर देना है। Then उसके बाद जो है यहाँ पर नीचे आपको सर्च बार मिलेगा, सर्च बार में आपको YouTube search कर लेना है। फर्स्ट लिंक YouTube की आ जाएगी, यहाँ पर देख सकते हैं, इसको ओपन कर लेना है। ओके, तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए अभी आपका ब्राउजर वाला जो डेस्कटॉप साइड होता है वो ओपन हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर एक बार जाके आप चेक भी कर सकते हैं कि आपका डेस्कटॉप साइड ऑन है कि नहीं है। देखिए अभी नहीं खुला है, तो डेस्कटॉप साइड जो है इसको दोबारा से इनेबल कर देंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाएगा देखने के लिए। आपको यहाँ पर चले जाना है राइट साइड कॉर्नर पे, यहाँ पर देख सकते हैं आपके चैनल का नाम होगा, लोगो होगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर दिखा रहा होगा your studio, second number पर देखेंगे your studio लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपका YouTube चैनल कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, देखेंगे आप तो, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे करेंगे और नीचे करेंगे तो यहाँ पर जाने के बाद कुछ इस तरह से ऑप्शन आपको दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तीन ऑप्शन मिलते हैं, एक लेआउट मिल जाता है, ब्रांडिंग मिलता है, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, ठीक है। ये चीज़ हो जाती है। अब इस तीनों को हम समझेंगे यहाँ पर, इसलिए वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।
ठीक है, अब देखिए यहाँ पर फर्स्ट जो लिखा हुआ है your spotlight, इसको समझिए थोड़ा सा क्या लिखा हुआ है। यहाँ लिखा है add a video to the top of your channel home page, यानी कि जब भी हमारे चैनल को कोई ओपन करता है तो हमारे होम पेज पर सबसे पहले कौन सी वीडियो आनी चाहिए वो यहाँ से हम सेट कर सकते हैं। अगर हमारा YouTube चैनल आप खोलेंगे, होम पेज पर जाएंगे तो फर्स्ट आपको मिल जाएगा इंट्रो वाला वीडियो आपको दिखाई देगा। तो इसको सेट करने के लिए कैसे करते हैं, यहाँ पर हम थोड़ा सा क्लिक करेंगे। अभी अगर आपके उस पर चैनल पर नहीं है तो ये आपको कुछ इस तरह का दिखेगा। देखिए मैं हटाता हूँ वीडियो फिर दिखाता हूँ, कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। ठीक है, यहाँ का भी ऑप्शन मैं हटा देता हूँ एक बार से। ओके, कुछ इस तरह से आपको भी दिख रहा होगा। हमने वीडियो लगा रखा था, हटा दिया है। यहाँ पर लिखा channel trailer for the people who have not subscribe, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है उन लोगों के पास इस वीडियो को आप जो है कैसे रिकमेंड कर सकते हैं या कोई भी वीडियो को कैसे रिकमेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख रहे होंगे लिखा हुआ है एक ऑप्शन ऐड लिखा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी वीडियो पड़ी हुई है सारी ब्राउजर में आपकी दिखना शुरू हो जाएंगी। अब आपको ये डिसाइड करना है कि आपको यहाँ पर कौन सी वीडियो सेट करनी है। तो जैसे अभी मान लीजिए सपोज that हम यहाँ पर चलिए इंट्रो वाली ही वीडियो हम लगा लेते हैं, ये वाला लगाते हैं, लोगो वाला लगा देते हैं। ठीक है, हम चेंज कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा, नीचे आएंगे सेकंड नंबर पे आपको मिलता है featured video for returning subscriber. आपके चैनल को जो कोई सब्सक्राइब कर रखा हो उसके लिए आप क्या सेवा देना चाहते हैं। यहाँ पर ऐड पर क्लिक करेंगे राइट साइड पे जो था, तो यहाँ पर भी अपनी पसंद का कोई हम वीडियो लगा देते हैं जिससे हमारी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा इंगेज आना शुरू हो जाए। चलिए मैं इसी को लगा देता हूँ। ओके, तो अभी ये हमने लगा दी है। उसके बाद जो है यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख रहे होंगे फीचर्ड सेक्शन लिखा हुआ है, customize the layout of your channel home page with up to twelve section, मतलब बारह सेक्शन में आप अपने YouTube channel को कस्टमाइज कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कुछ हमने इस तरह से कस्टमाइज कर रखा है। अगर हमारा YouTube channel आप ओपन करेंगे तो आपको सारी चीज़ें ये डिटेल में दिखेंगी। ठीक है, सबसे पहले आपको दो वीडियो हमारी दिख जाएंगी, उसके बाद पॉपुलर वीडियो मिलेंगी, उसके बाद जो हमारी वीडियो पड़ी हुई है वो मिलेंगी, then उसके बाद नीचे जाएंगे तो प्लेलिस्ट आपको मल्टीपल वाली मिल जाएंगी। तो इनको सेट कैसे करना है एक एक हम समझेंगे बारीकी से। इसको पहले मैं हटा देता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ फिर आपको। अब ये जितनी चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ कोई भी बड़ा यूट्यूबर आपको नहीं बताएगा, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी आपको यहाँ पर ऐड सेक्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ यहाँ पर देखिए आपको बारह जो अभी पार्ट वहाँ पर दिखा रहा था, बारह सेक्शन, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसको थोड़ा सा हम नीचे भी करेंगे तो इसमें और भी आइटम आपको मिलेंगे। सबसे पहले वीडियोज़ मिलता है। वीडियोज़ में क्या क्या कर सकते हैं आप, वीडियोज़ लगा सकते हैं, पॉपुलर वीडियो लगा सकते हैं, शॉर्ट वीडियो लगा सकते हैं, लाइव को लगा सकते हैं, पास्ट लाइव स्ट्रीम हो सकता, अपकमिंग लाइव स्ट्रीम करने वाले उसको लगा सकते हैं आप, ठीक है। Then उसके बाद जो ऑप्शन मिलता है वो आ जाता है यहाँ पर प्लेलिस्ट का। देखिए प्लेलिस्ट में सिंगल प्लेलिस्ट हो गया, क्रिएट प्लेलिस्ट हो गया, मल्टीपल हो गया, ठीक है, सब्सक्रिप्शन हो गया, फीचर्ड चैनल हो गया। अब इन सारी चीज़ों के बारे में हम समझेंगे। वीडियो थोड़ा हो सकता है कि लंबा हो जाए, लेकिन नॉलेजेबल वीडियो है, इसलिए वीडियो को स्किप करके मत देखिए आप, कि अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो, ठीक है। चलिए बाकी आपकी मर्जी है। तो यहाँ पर सबसे पहले सपोज that हमें कोई वीडियो लगानी है तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी जितनी भी वीडियो रहेंगी वो आ जाएंगी। लेकिन आपको ये गलती नहीं करनी है, ध्यान रखना है। करना क्या है, यहाँ पर जाएंगे हम दोबारा से और आपकी जो पॉपुलर वीडियो हैं उनको यहाँ पर सेट करना है, जिससे आपके व्यूवर्स की इंगेज बढ़े। जैसे आपकी जो वीडियो में ज़्यादा व्यूज हैं उनको यहाँ पर सेट करना है सबसे पहले। तो हम यहाँ पॉपुलर वीडियो पर क्लिक करेंगे। अब सबसे ज़्यादा हमारी वीडियो में अभी आप चैनल पर जाके देख सकते हैं, जिस वीडियो में सबसे ज़्यादा व्यूज होगा, होम पेज पर जाएंगे तो होम पेज की वीडियो के नीचे जो है आपको पॉपुलर वीडियोज हमारी मिलेंगी, सबसे ज़्यादा जिस पर व्यूज होगा। दूसरा जो यहाँ पर हम ऐड सेक्शन पर चलते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें से और हमारे काम का कोई है नहीं फिलहाल, और चाहें तो इसमें हम जो है वीडियोज जो है इनको सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे देखिए ट्वेंटी वीडियोज डाली है, पहले हमारी पॉपुलर वीडियो दिखेंगी, उसके बाद जो है जो टोटल वीडियोज हैं वो हमें दिखेंगी, ठीक है। ये बड़े बड़े यूट्यूबर आपको कभी ज़िंदगी में नहीं बताएंगे ये जो सेटिंग हम बता रहे हैं। Then उसके बाद फिर से हम ऐड सेक्शन पर चले जाते हैं और यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, प्लेलिस्ट, क्योंकि अभी ऊपर जो है ये कोई और काम का नहीं है, शॉर्ट वीडियो हम बनाते नहीं हैं। लाइव अगर जाएंगे तब की तब देखेंगे, जब हम अगर लाइव जाएंगे तब सेट करेंगे उस चीज़ को, ठीक है। कोई पास्ट लाइव या अपकमिंग आने वाली है तो उसको हम जो है यहाँ पर सेट करेंगे जब हम लाइव जाएंगे, तो इसलिए इसको आगे हम स्किप करेंगे। प्लेलिस्ट लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, सिंगल प्लेलिस्ट है, क्रिएटेड प्लेलिस्ट लिखा हुआ है, मल्टीपल प्लेलिस्ट लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जो है हम मल्टीपल प्लेलिस्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर जितनी भी आप अगर प्लेलिस्ट बना रखे होंगे वो सारी प्लेलिस्ट आपकी आ जाएंगी। जैसे हमारे पास देखिए बहुत सारी प्लेलिस्ट हमने बना रखी है, अलग अलग टॉपिक के हिसाब से बनाते हैं, आप लोगों को देखने में प्रॉब्लम समस्या ना हो। प्लेलिस्ट बनाने के बहुत फायदे रहते हैं, जिससे व्यूवर्स को आसानी से सारी चीज़ें ढूंढने को मिल जाती हैं।
डन कर देना है। देखिए यहाँ पर ऐड हो चुका है हमारा सेक्शन मल्टीपल प्लेलिस्ट का, ठीक है। आठ प्लेलिस्ट दिखा रहा है यहाँ पर। वीडियो में जाएंगे, जितनी वीडियो रहेंगे वो सब कुछ दिखाएगा। उसके बाद यहाँ पर ऐड सेक्शन पर जाएंगे, नीचे करेंगे और यहाँ पर फीचर्ड चैनल आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। सपोज that ये देखिए ये ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस पे जाने के बाद आपका अगर कोई दूसरा चैनल है तो उसका लिंक यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं और अपना दूसरा चैनल भी अपने चैनल के साथ शो कर सकते हैं, जिससे आपके दूसरे चैनल पर भी लोग विजिट कर सकते हैं। दिखाने के लिए मैं यहाँ पर अपना टाइटल लिखता हूँ, my second channel, हमारा दूसरा जो चैनल है, ठीक है, उसका नाम यहाँ पर मैं डालता हूँ। टाइटल लिख देना है आपको जो भी लिखना है, सेकंड चैनल है, फर्स्ट है, कौन सा है। Then उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको सर्च बार मिल जाता है, यहाँ पर आपको चैनल का नाम सर्च करना होगा, ठीक है। तो जिस नाम से आपका चैनल नेम है उसको यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये छब्बीस सौ सब्सक्राइबर वाला हमारा चैनल है, दूसरा जो है पहले का बना हुआ है, इसको हम टिक करेंगे, then done कर देंगे। अब ये चैनल हमारा जो है यहाँ पर दिखना शुरू हो गया है, ठीक है। इसको हम सेव करेंगे और हमारे चैनल पे अगर आप देखेंगे तो ये दिखाना शुरू कर देगा। उसके बाद जो है यहाँ से आपको पब्लिश पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ये इतना हमारा सेव हो चुका है। अब जाएंगे ब्रांडिंग पर। ब्रांडिंग पर यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिलता है पिक्चर का। पिक्चर यानी कि आपके चैनल का लोगो जो होता है, तो उसको यहाँ से हटा सकते हैं, लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। Then उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है बैनर इमेज का, ठीक है। बैनर इमेज यहाँ पर देखिए आप चेंज कर सकते हैं, हटा सकते हैं, लगा सकते हैं, यानी कि अब चेंज करने वाले पे करेंगे तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे ही हम यहाँ पर सपोज that click करेंगे, क्लिक किया हमने तो ये हमारे फ़ोन की गैलरी में ले जाने के लिए बोल रहा है कि क्या चेंज करना चाहते हैं, तो यहाँ से इस तरह से चेंज कर सकते हैं, या नया लगा रहे हैं तो ऐसे ही आपको चूज कर लेना है, ठीक है। इतना तो खैर समझदारी होंगे आप। तीसरे नंबर पे ऑप्शन आता है यहाँ पर वीडियो मार्क का, ये लिखा वीडियो मार्क। यहाँ पर आपको तीन जो है यहाँ पर डिस्प्ले टाइम दिखा रहा है। अब ये किस काम आता है, जैसे आपकी वीडियो में वाटर मार्क जो होता है वो शो करता रहता है राइट साइड में। जैसे हमारे चैनल पर वीडियो पे क्लिक करेंगे तो राइट साइड पे कॉर्नर पे आपको ये चीज सिंबल देखने को मिलेगा। एंड ऑफ वीडियो लास्ट में देखना चाहते हैं, कस्टम स्टार्ट टाइम टाइम जो है सेट कर सकते हैं, या इंटायर वीडियो, जब आपकी वीडियो शुरू होगी उसके साथ साथ जो है आपका लोगो दिखना शुरू रहेगा। तो इस चीज को भी आपको लगा देना है, यहाँ से सेटिंग कर लेना है, ठीक है। Then उसके बाद जो हम चलेंगे बेसिक इंफॉर्मेशन में। बेसिक इंफॉर्मेशन में देखिए यहाँ से आप क्या क्या कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर सबसे पहले अगर कभी भी आपको अपने चैनल का नाम चेंज करना है तो यहाँ से जाके आप नाम चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है Choose a channel name that represent you and your content. Change made made to your name and picture are only visible on YouTube and not on other Google service. You can change your name twice in fourteen days. यानी कि चौदह दिन के अंदर जो है आप दो बार यहाँ पर अपने चैनल का नाम जो है चेंज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट जो है नीचे आ जाते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे हम। यहाँ पर आपको मिलता है चैनल का हैंडल। अब हैंडल भैया क्या होता है? हैंडल बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, समझ रहे हो। यहाँ पर नीचे आप देखोगे यह है चैनल का हैंडल। ये गूगल पे कोई सर्च करेगा तो जैसे ही इसको डालोगे आप H T P W W YouTube dot com at the rate excellent tech support two point zero, हमारा चैनल का नाम जो है आ जाएगा। तो इसलिए आपके चैनल का जो भी नाम है उसको ही आप जो है हैंडल में कुछ इस तरह से जैसे हमने लिख रखा है इसी तरह से आपको लिखना है, जिससे कोई सर्च करे तो उसको सर्चिंग में मिल जाए। नीचे आ जाता है, यहाँ पर लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन। अब भैया डिस्क्रिप्शन क्या होता है समझिए जरा। डिस्क्रिप्शन वो होता है जो आप लिख देते हैं तो आपके अबाउट सेक्शन में जब वीडियो चलती है, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं, अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो लास्ट में आपको देखने को मिलता है, वही होता है डिस्क्रिप्शन। आपके बारे में आप क्या हैं, आप क्या परोसेंगे अपने YouTube channel पे, किस तरह की वीडियो डालेंगे, वो सारी डिटेल जो है आपके डिस्क्रिप्शन में मेंशन होनी चाहिए, वो भी रिस्पेक्ट पूर्वक, जिससे कोई भी ऑडियंस अगर आपकी वीडियो को देखता है तो उसको लगे कि हाँ हमें यहाँ पर इस तरह के वीडियो मिलेंगी। जैसे हमने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिख रखा है, हमारा नाम है बुद्धदेव मौर्य, हम यूपी के रायबरेली के रहने वाले हैं, हम आपको YouTube tips, video editing, online digital जानकारी से संबंधित वीडियो जो है प्रोवाइड कराते रहेंगे। ठीक है, कुछ इस तरह से हमने डिटेल यहाँ पर लिख रखा है, ऐसे ही आपको भी यहाँ पर लिख देना है। Then थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे तो आपके चैनल का जो यू आर एल होता है वो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, कुछ दिन बाद ये यू आर एल जो है आपके हैंडल के नाम से ही मिल जाता है, लेकिन स्टार्टिंग में नहीं मिलता है। इसको अगर कॉपी करना चाहें तो इधर से कॉपी भी कर सकते हैं अपने चैनल का यू आर एल कहीं आपको लगाना हो तो। दूसरी चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी समझना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को अभी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर दीजिए, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेशन वीडियो आप इसी चैनल पर मिलेंगी। बड़े बड़े यूट्यूबर ऐसी चीज़ें आपको कभी नहीं बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लिंक्स। अब भैया लिंक्स क्या होता है समझिए आप, नहीं समझ में आता है तो समझिए ये क्यों इंपॉर्टेंट है।
अगर अभी तक आपने अपना YouTube channel के अलावा फेसबुक अकाउंट या इंस्टाग्राम अकाउंट नहीं बनाए हैं तो आप जरा सा बना लीजिए। उसके बाद जो है अपना जो लिंक है यहाँ पर देखिए हमने इंस्टाग्राम का लिंक डाल रखा है, ठीक है, और इंस्टाग्राम यहाँ पर हमने टाइटल लिख रखा है और ये लिंक ये रहा, ये रहा हमारा फेसबुक, ठीक है, और ये फेसबुक का लिंक रहा। लिंक इसलिए डालना ज़रूरी होता है, अब ये सब डिटेल आपको जैसे हमारे डिस्क्रिप्शन में दिख रहा है सेम टू सेम वैसे ही आपको आपके वीडियो में भी दिखना शुरू हो जाएगा जब आप डाल देंगे इसको, ठीक है। इससे यह है कि आपके YouTube channel के साथ में अगर कोई डायरेक्टली आपके फेसबुक इंस्टाग्राम पे कुछ मैसेज वगैरह करना चाहे, जैसे आप भी चाहें तो हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाके आप हमें कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन के लिए आप इंस्टाग्राम फेसबुक पर हमें मैसेज कर सकते हैं। तो इसलिए डालना जरूरी होता है। तो पांच लिंक जो होती हैं यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ऐड पर जाएंगे और ऐड पर जाने के बाद जो भी आपका लिंक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है या फिर फेसबुक है, जो भी है आपको यहाँ पर लिख देना है, लिंक यहाँ पर डाल देना है। अगर इसको डिलीट करना है तो यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आ जाता है। देखिए ये देखिए अभी देखिए हमारा डिलीट ही हो गया है, फेसबुक अकाउंट हमने मार दिया है तो, है ना। अब हमें यहाँ पर डालना पड़ेगा, ठीक है। तो फेसबुक जो यहाँ पर फेसबुक है, फेसबुक का यहाँ पर हम डाल देंगे, ठीक है। तो अभी देखिए हमने यहाँ पर डाल दिया अपना फेसबुक का, ठीक है, लिंक। आप भी इसी तरह से डाल सकते हैं। दूसरी चीज़ है कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन। कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन आप यहाँ पर अपनी जीमेल आईडी भी डाल सकते हैं जब अगर कोई लोग जो है आपसे संपर्क करना चाहे तो, ठीक है। इतनी चीज़ आपको यहाँ पर सेटिंग कर देनी है। अब आपका चैनल यहाँ पर कस्टमाइज हो जाता है। तो इस तरह से आप भी अपने चैनल को कस्टमाइज कर सकते हैं और कस्टमाइज करने के बाद प्रोफेशनली जो है YouTube पर धड़ाके से काम कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपकी हेल्पफुल लगा है, आपकी मदद हुई है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस तरह की वीडियो पाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।